हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज जो हम लोग HTET की सीरीज कर रहे थे उसमें आ, हमने biology के अंदर जो ह्यूमन फिजियोलॉजी स्टार्ट की है उसमें आज सेकंड चैप्टर हम लोग करेंगे, that is breathing and exchange of gases. तो इसमें देखते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम डायरेक्ट इस पे पॉइंट पे आते हैं। देखिए ब्रीथिंग, ब्रीथिंग क्या होता है? Exchange of gases that is O2 and CO2 in and out of the body, मतलब कि ऑक्सीजन का बॉडी से बॉडी के अंदर आना और CO2 का बाहर निकलना। तो मतलब ये बस जो एक्सचेंज ऑफ गैसेस है इस टर्म को खाली ब्रीथिंग बोलते हैं। अब रेस्पिरेशन क्या होता है? कई बार हम लोग ब्रीथिंग और रेस्पिरेशन को इंटरचेंजेबल यूज करते हैं, लेकिन इन दोनों टर्म्स में डिफरेंस होता है। रेस्पिरेशन की अगर बात करें, रेस्पिरेशन होता है ब्रीथिंग, मतलब कि ये तो एक्सचेंज ऑफ गैसेस तो होगा ही रेस्पिरेशन में कि भाई ऑक्सीजन का सेल्स के अंदर आना और CO2 का सेल से बाहर जाना, ये तो इसके अंदर चलेगा ही, लेकिन साथ में इसमें क्या होगा, ऑक्सीडेशन ऑफ फूड होता है। ऑक्सीडेशन ऑफ फूड क्या होता है, हम जैसे कि जब ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन जो है बाहर से सेल्स के अंदर जाता है तो ये फूड के साथ क्या करता है, कंबाइन करता है। ये ऑक्सीजन फूड के साथ क्या करता है, कंबाइन करता है, और उसके बाद जो है एनर्जी का प्रोडक्शन होता है। इससे जो है एनर्जी प्रोड्यूस होती है और साथ में जो है इसमें CO2 जो है वो बाहर निकलता है। तो यहाँ पर ये जो ऑक्सीडेशन ऑफ फूड है इसको जो है अगर ये ब्रीथिंग के साथ साथ हो और एनर्जी का प्रोडक्शन हो तो इस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं रेस्पिरेशन। और अगर खाली क्या हो, एक्सचेंज ऑफ गैसेस बोले तो हम उसको ब्रीथिंग बोलते हैं। उसके बाद आ जाते हैं ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम पर। तो ये थोड़ा सा आप डायग्राम इसका देखो ताकि हमें जो है इसको समझने में आसानी हो। ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम में सबसे ऊपर आपको ये यहाँ पर ये दिख रहा होगा लैरिंग, ये एपिग्लोटिस। एपिग्लोटिस जो है वो कवरिंग होती है ग्लोटिस की, और ग्लोटिस मैंने आपको पहले बताया था जब हमने इसको पढ़ा था ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर, तो उसमें मैंने आपको बताया था ग्लोटिस क्या होती है, उसके ऊपर एपिग्लोटिस की कवरिंग है, और ग्लोटिस क्या करती है, ये जो है जब फूड को स्वेलो किया जाता है तो उस टाइम पर ऐसा ना हो कि फूड जो है वो विंड पाइप में फंस जाए, तो इस वजह से उसको कवर करने के लिए एपिग्लोटिस और ग्लोटिस जो है वर्क करती है। तो यहाँ पर ये एपिग्लोटिस है, ये लैरिंग्स है। लैरिंग्स को साउंड बॉक्स या वॉइस बॉक्स बोलते हैं, जहां पर साउंड जो है प्रोड्यूस होती है। उसके नीचे ये ट्रैकिया है और ट्रैकिया के ऊपर ये कार्टिलेजिनियस रिंग्स हैं, इसी को ट्रैकिया को ही विंड पाइप बोला जाता है। इसके ऊपर ये कार्टिलेजिनियस रिंग्स प्रेजेंट होती हैं, ये जो दिख रही हैं आपको ये कार्टिलेजिनियस रिंग्स हैं। और ये कार्टिलेजिनियस रिंग्स क्या करती हैं, ये जो है कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन कर, करती हैं। और ऐसा ना हो कि भाई कभी एयर की सप्लाई कम हो जाए, जैसे कि कई बार जब हम लोग आ, ऐसे एरियाज में चले जाते हैं जैसे हिली एरियाज हैं, तो वहां पर प्रेशर जो है वो कम होता है, ऑक्सीजन की सप्लाई कम होती है, तो उस टाइम पर जो है ऑक्सीजन कम जो है आगे जा रही होती है, मतलब कि ऑक्सीजन कम मिल रही होती है। तो उस केस में ऐसा ना हो कि ऑक्सीजन की एब्सेंस में ये कोलैप्स ना हो जाए ट्रैकिया, इसीलिए कार्टिलेजिनियस रिंग्स इसके ऊपर प्रेजेंट होती हैं जो इसको हेल्प करती हैं। ठीक है, उसके बाद ये यहाँ पर जो है हमारे टू लंग्स प्रेजेंट होते हैं, और ये लंग्स किसमें प्रेजेंट होते हैं, ये होती है थोरेसिक कैविटी। थोरेसिक कैविटी के नीचे ये जो है आपको दिख रहा है ये डायफ्राम होता है, और डायफ्राम के नीचे एब्डोमिनल कैविटी होती है।
तो अब ये जो ट्रैकिया है, ट्रैकिया से जो है ये आगे ये जो निकल रहा है ये ब्रोंकाई है। जो ट्रैकिया है वो दो पार्ट में इस तरीके से डिवाइड हो गया, दोनों ब्रोंकाई है और ब्रोंकाई भी फर्दर जो है डिवीजन होता है उसका, जैसे ये ये ब्रोंकाई है और ब्रोंकाई के बाद ये क्या है, ये ब्रोंक्योल्स हैं और ये क्या है, ये आगे फर्दर और ब्रोंक्योल्स, जैसे मतलब प्राइमरी सेकेंडरी ब्रोंक्योल्स बोलते हैं इनको। और उसके बाद जो ये आपको बलून लाइक स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं ये सब हैं एल्वियोलाई। एक्चुअली जो एक्सचेंज of gases है वो एल्वियोलाई में होती है। चलिए अब हम इसको थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। A pair of external nostrils open into nasal chamber through nasal passage. अब कैसे होता है रेस्पिरेशन, uh, कैसे स्टार्ट होता है? पेयर ऑफ एक्सटर्नल नॉस्ट्रल्स जो है प्रेजेंट होते हैं आउटसाइड और उसमें से जो है क्या होता है, एयर जो है वो अंदर आती है, किसमें आती है, नेसल चैम्बर में आती है और through nasal passage. Nasal chamber किसमें ओपन होता है, नेजोफेरिंग्स में। नेजोफेरिंग्स क्या है, ये जो है पोर्शन है फेरिंग्स का और फेरिंग्स जो है एक कॉमन ओपनिंग होती है किसके लिए, एयर के लिए और फूड के लिए, ठीक है। तो फेरिंग्स जो है वो कॉमन ओपनिंग है, तो ये नेजोफेरिंग्स में नेसल चैम्बर क्या करता है, ओपन होता है। Nasopharynx open to trachea through glottis. Nasopharynx किसमें ओपन होता है, ट्रैकिया में। ट्रैकिया जो हमने अभी पीछे देखा था यहाँ पर, ये जो है ट्रैकिया में ओपन होता है नेजोफेरिंग्स और थ्रू एपी ग्लोट, मतलब कि थ्रू ग्लोटिस, ठीक है। और ग्लोटिस की कवर क्या होती है, एपिग्लोटिस, जिसके बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ। ग्लोटिस और एपिग्लोटिस का काम क्या होता है कि ये स्वेलोइंग के टाइम पर क्या हो जाती है, ग्लोटिस को कवर करती है एपिग्लोटिस, ताकि जो एयर है वो जो है, सॉरी जो फूड है वो विंड पाइप में ना जा पाए। उसके बाद है epiglottis prevents the entry of food to larynx. Epiglottis क्या, क्या करता है, प्रिवेंट करता है entry of food to larynx या ट्रैकिया, एक ही बात है, मतलब कि उसको जो है नीचे विंड पाइप में जाने से रोकता है। ट्रैकिया आगे डिवाइड होती है, ये देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा पर जो है ट्रैकिया क्या करती है, डिवाइड होती है, डिवाइड करती है और into left and right primary bronchi में जो है क्या हो जाती है, डिवाइड हो जाती है। Each bronchi undergo repeated division to form secondary and tertiary bronchi. ये वही है जो मैंने आपको बताया था, ये ट्रैकिया है, ट्रैकिया दो में डिवाइड हो गई, प्राइमरी ब्रोंकाई, प्राइमरी ब्रोंकाई आगे जो है सेकेंडरी और टर्शरी ब्रोंकाई में क्या हो जाते हैं, डिवाइड हो जाते हैं। और लास्ट पार्ट क्या है इनका, एल्वियोलाई है, and ending up to alveoli. और एल्वियोलाई में क्या होती है, एक्सचेंज of gases होती है। Lungs are two in number and are covered by double layered pleura with pleural fluid between them. Lungs कितनी होती है हमारी, दो लंग्स होती हैं, इसका तो आपको पता ही है। और लंग्स के अराउंड में जो है क्या होता है, डबल लेयर जो है प्रेजेंट होती है और उस डबल लेयर को प्लूरा बोलते हैं। ये आपको डबल लेयर यहाँ पर दिख रही होगी, इसको प्लूरल मेम्ब्रेन बोलते हैं और इनके बीच में प्लूरल फ्लूइड जो है प्रेजेंट होता है, ठीक है, जो फ्रिक्शन से प्रिवेंट करता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है the lungs are situated in the thoracic chamber. Lungs कहाँ सिचुएटेड होती हैं, थोरेसिक चैम्बर में, जैसा मैंने आपको बताया डायफ्राम के ऊपर थोरेसिक चैम्बर और उसके नीचे एब्डोमिनल चैम्बर प्रेजेंट होता है। Thoracic chamber is formed dorsally by vertebral column, ventrally by sternum and laterally by ribs on lower side by dome shaped diaphragm. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये लाइन कई बार कई एग्जाम्स में जो है डायरेक्टली पूछी जा चुकी है।
तो इसमें जो है थोरेसिक चैम्बर जो है ध्यान रखना डोर्सली वर्टिब्रल कॉलम से फॉर्म होता है, वेंट्रली स्टर्नम से और लेटरली बाय रिब्स, और लोअर साइड डायफ्राम होता है। तो ये तीनों जो है आपको डोर्सली, वेंट्रली और लेटरली जो है पता होना चाहिए। उसके बाद आता है mechanism of breathing. Two stages होती है मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग की, इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन। इंस्पिरेशन क्या होता है? इंस्पिरेशन कैन, इंस्पिरेशन तो वैसे है ही वो कि जब, अ, गैसेस का inside the lung cavity, lungs में जो है आना, उसको जो है क्या बोलेंगे? इंस्पिरेशन बोलेंगे। Inspiration can occur if the pressure within lungs is less. अगर लंग्स के अंदर प्रेशर क्या है, कम है, अगर प्रेशर क्या है लंग्स के अंदर कम है, then the atmospheric pressure, that is there is a negative pressure in the lungs with respect to atmospheric pressure. Inspiration कब होगा? देखो एयर या कोई भी गैसेस हमेशा, अ, ट्रेवल करती है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ, ठीक है। तो अगर यहाँ पर प्रेशर कम होगा लंग्स में और बाहर अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज्यादा होगा तभी एयर जो है बाहर से लंग्स के अंदर आएगी। तो इस प्रोसेस को इंस्पिरेशन बोलते हैं। और उसके बाद एक्सपिरेशन क्या होगा? एक्सपिरेशन जस्ट उल्टा, कि अगर क्या हो इंट्रापल्मोनरी प्रेशर क्या हो ज्यादा हो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, तो उस केस में एक्सपिरेशन होगा, मतलब अंदर का प्रेशर ज्यादा है और बाहर का कम है, तो फिर जो एयर है वो अंदर से बाहर की तरफ निकल जाएगी, मतलब CO2 actually CO2 बाहर निकलती है, ऑक्सीजन, अ, हम लोग इनहेल करते हैं। उसके बाद inspiration is initiated by contraction of diaphragm. Diaphragm का कॉन्ट्रैक्शन होता है which increases the volume of thoracic chamber in antero posterior axis. अब यहाँ पर एक, एक चीज और मैं आपको बता दूं, प्रेशर और एरिया इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं एक दूसरे के। तो क्या होता है जब डायफ्राम क्या करता है, अ, कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो उस टाइम पर जो वॉल्यूम है थोरेसिक चैम्बर के, मतलब कि जो आपकी लंग्स हैं उनके अंदर का जो चैम्बर है थोरेसिक चैम्बर, उनका जो वॉल्यूम है वो बढ़ जाता है। अब वॉल्यूम बढ़ गया मतलब कहने का मतलब एरिया उनका अगर बढ़ गया, अ, लंग्स का, तो प्रेशर वहां पर क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाएगा। और प्रेशर अगर डिक्रीज हो जाता है इसका मतलब अंदर प्रेशर कम है और बाहर प्रेशर ज्यादा हो गया, तो बाहर से जो एयर है वो अंदर लंग्स के अंदर एंटर कर जाएगी। The contraction of external intercostal muscle lifts up ribs and sternum, causing increase in thoracic volume and decrease in pulmonary pressure. तो इस तरीके से क्या होता है, अ, डायफ्राम की वजह से और एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स की वजह से क्या होता है, जो एरिया होता है थोरेसिक चैम्बर का वो क्या हो जाता है, अ, बढ़ जाता है। और अगर एरिया बढ़ जाएगा तो प्रेशर कम हो जाएगा, और अगर प्रेशर कम हो गया, देखो यहाँ पर लंग्स के अंदर प्रेशर कम हो गया, एरिया बढ़ गया, तो एयर जो है, और बाहर क्या है प्रेशर ज्यादा है, तो बाहर से एयर जो है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जो है क्या करेगी, एंटर कर जाएगी। एयर या यहाँ पर आप ऑक्सीजन भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है the lungs are situated, uh, sorry ये पेज हमारा रिपीट हो गया यहाँ पर। अगला जो है यहाँ पर देखते हैं हम लोग, expiration is caused when diaphragm is relaxed and inter Costal muscles returns to original position. अब एक्सपिरेशन कब होगा? एक्सपिरेशन क्या होता है भाई? Exhalation of CO2 outside the body. तो अब वो कब होगा? जब डायफ्राम रिलैक्स हो जाएँगे। डायफ्राम रिलैक्स होंगे तो थोरेसिक जो वॉल्यूम है वो क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी, मतलब एरिया क्या हो जाएगा लंग्स का डिक्रीज हो जाएगा थोरेसिक वॉल्यूम, और प्रेशर क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो अंदर प्रेशर बढ़ गया, बाहर प्रेशर कम है, तो CO2 जो है अंदर से बाहर निकल जाती है। तो ये मैकेनिज्म रहता है ब्रीथिंग का। उसके बाद आती है कुछ रेस्पिरेटरी वॉल्यूम्स हैं, जैसे देखो टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम क्या होती है? वॉल्यूम ऑफ एयर इंस्पायर्ड और एक्सपायर्ड ड्यूरिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारी हमें लर्न करनी है। वॉल्यूम ऑफ एयर इंस्पायर्ड और expired during normal respiration. Normal respiration के टाइम पर जो एयर की वॉल्यूम हम इंस्पायर करते हैं या फिर एक्सपायर करते हैं, ये अप्रोक्सीमेटली 500 ml होती है और इसकी क्वांटिटी आपको याद रखनी है। इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम क्या होती है? Additional volume of air a person can inspire by forcible inspiration. Additional volume of air मतलब कि इंस्पिरेशन तो कर ही रहे थे, लेकिन जब फोर्सिबल इंस्पिरेशन करेंगे तो उस टाइम पर जो एडिशनल वॉल्यूम ऑफ एयर आएगी, मतलब कि एक तो नॉर्मल इंस्पिरेशन करें उस टाइम पर कितनी एयर आती है, उसके बाद क्या उसके साथ क्या कर रहे हैं, फोर्सिबल इंस्पिरेशन कर रहे हैं, मतलब फोर्सिबल इनहेलेशन कर रहे हैं एयर का, तो उस टाइम पर जो एयर आएगी एंटर करेगी तो वो क्या होगी, एडिशनल वॉल्यूम हो जाएगी, मतलब जो नॉर्मल वॉल्यूम है उसके साथ में कुछ एडिशनल जो है एयर जो है वो एंटर करेगी, आ, किसकी वजह से, फोर्सिबल इंस्पिरेशन की वजह से, और वो कितनी होती है, इसी को इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम बोलेंगे जो एडिशनल एयर है, और ये होती है 2500 से 3000 या two, twenty five hundred to three thousand M L. इसके बाद हमारी थर्ड है इसके अंदर expiratory reserve volume. Expiratory reserve volume just उल्टा होगा कि additional volume of air a person can expire, मतलब कि एक्सपिरेशन तो देखो इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन चलता रहता है, हम इनहेल भी करते हैं एक्सहेल भी करते हैं, लेकिन जब एडिशनल वॉल्यूम ऑफ एयर जो पर्सन फोर्सिबल एक्सपिरेशन जब करेगा और उसके बाद जो एडिशनल मतलब नॉर्मल एक्सपिरेशन से अलग फोर्सिबल जो एक्सपिरेशन करेगा और उस टाइम पर जो एडिशनल वॉल्यूम ऑफ एयर बाहर निकलेगी उसको एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम बोलेंगे, जो कि thousand M L to eleven hundred M L होता है। रेजिडुअल वॉल्यूम होता है कि जब हमने फोर्सिबल एक्सपिरेशन किया किसी पर्सन ने, मतलब फोर्सिबली एयर को पूरी एयर को बाहर निकाल दिया और उसके बाद भी कुछ अमाउंट एयर का लंग के अंदर, लंग्स के अंदर बच गया, तो ये जो बचा हुआ अमाउंट है इसको रेजिडुअल वॉल्यूम बोलते हैं और ये 1100 टू 1200 एम एल होता है। उसके बाद है रेस्पिरेटरी कैपेसिटीज। इसमें देखो इंस्पिरेटरी कैपेसिटी क्या होती है, total volume of air a person can inspire after a normal expiration. Total volume of air a person can inspire after a normal expiration, मतलब कि जब नॉर्मल एक्सपिरेशन होगा, नॉर्मल एक्सहेलेशन हो गया सारी, मतलब नॉर्मल एक्सहेलेशन हुआ, एयर को बाहर निकाल दिया, अब कुछ नई एयर है जिसको इनहेल करना है, ठीक है, तो जो टोटल वॉल्यूम है उस एयर का जो इंस्पायर करेंगे एक्सपिरेशन के बाद उसको बोलेंगे इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। और ये क्या होती है, tidal volume plus inspiratory reserve volume.
एक्सपिरेटरी कैपेसिटी क्या होती है? Total volume of air a person can expire after a normal inspiration. Normal inspiration के बाद अब एक्सपिरेशन होगा, देखो इनहेलेशन एक्सहेलेशन ऐसे ही चलता रहता है, एक बार इंस्पिरेशन एक बार एक्सपिरेशन। तो इंस्पिरेशन, नॉर्मल इंस्पिरेशन के बाद जो मतलब कि एयर को, वॉल्यूम ऑफ एयर को पर्सन एक्सपायर करेगा, मतलब निकालेगा बाहर, एक्सहेल करेगा, उसको एक्सपिरेटरी कैपेसिटी बोलते हैं। और ये tidal volume plus expiratory reserve volume होती है। उसके बाद है functional residual volume. Volume of air remains in the lungs after normal expiration. Normal expiration के बाद भी कुछ अमाउंट ऑफ एयर जो है क्या बच गई, लंग्स में बच गई, तो उसको जो है क्या बोलेंगे, फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम बोलेंगे। और यहाँ पर जो था आ, हमने एक और देखा था रेजिडुअल वॉल्यूम। रेजिडुअल वॉल्यूम क्या था? Volume of air remains in the lungs even after forcible expiration. ये देखो फोर्सिबल एक्सपिरेशन के बाद जो अमाउंट ऑफ एयर बच गई वो तो रेजिडुअल वॉल्यूम है। और फंक्शनल रेसिडुअल वॉल्यूम क्या है? नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद जो अमाउंट ऑफ एयर जो है बच गई लंग्स में उसको फंक्शनल रेसिडुअल वॉल्यूम बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है वाइटल कैपेसिटी। वाइटल कैपेसिटी क्या होती है? Maximum volume of air a person can breathe in after forced expiration. Forced expiration के बाद जो मैक्सिमम वॉल्यूम है एयर की, जो पर्सन क्या करेगा, ब्रीथ इन करेगा, मतलब कि एक्सपिरेशन के बाद अब क्या होगा, इंस्पिरेशन होगा, तो इंस्पिरेशन में जो maximum volume of air a person can breathe in, इसको बोलेंगे vital capacity. Total lung capacity होती है total volume of air accommodated in the lungs at the end of forced inspiration. Next है transport of gases. Transport of gases में देखो ब्लड जो है वो मीडियम होता है ऑक्सीजन और CO2 को ट्रांसपोर्ट करने का। About 97% of oxygen is transported by RBCs in the blood, ठीक है, और 3% ऑक्सीजन कैरिड होता है इन अ डिसॉल्व्ड प्लाज्मा। 97% ऑक्सीजन कैसे ट्रांसपोर्ट होता है? आरबीसीज के थ्रू, और 3% कैसे होता है? In a dissolved plasma. Nearly 20 to 25% of CO2 is transported by RBC, where 70% of it as bicarbonate और 7% of CO2 is carried in a dissolved state through plasma. तो इनकी जो रेशो है ये आपको एज इट इज याद रखनी है। तो यहाँ पर परसेंटेज है, जैसे 20-25% CO2 जो है वो आरबीसी ट्रांसफर करता है, 70% बाइकार्बोनेट की फॉर्म में ट्रांसफर होती हैं, कैरिड होती हैं, और 7% जो है वो प्लाज्मा की फॉर्म में, और 97% ऑक्सीजन आरबीसी के थ्रू और 3% ऑक्सीजन डिसॉल्व्ड प्लाज्मा के थ्रू होता है। उसके बाद है ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट देखते हैं। तो ऑक्सीजन कैसे ट्रांसपोर्ट होता है? Haemoglobin is a red coloured iron containing pigment present in RBC. Haemoglobin का आपको पता है कि रेड कलर पिगमेंट जो है हमारे आरबीसी में प्रेजेंट होता है और वही ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करता है। Oxygen can bind with haemoglobin, oxygen bind करता है इसके साथ और क्या बना लेता है? ऑक्सी हेमोग्लोबिन बना लेता है। जब ऑक्सीजन बाइंड करेगा हेमोग्लोबिन के साथ तो ये बनेगा। Binding of oxygen with haemoglobin is related to partial pressure of oxygen.
Partial pressure of CO2, H positive ion, concentration and temperature. Oxygen की जो बाइंडिंग है हेमोग्लोबिन के साथ वो किसके ऊपर डिपेंड करती है? पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन के ऊपर, CO2 के ऊपर पार्शियल प्रेशर, और हाइड्रोजन आयन और कंसंट्रेशन एंड टेम्परेचर भी कुछ फैक्टर्स हैं जो इसमें इंटरफेयर करते हैं इस बाइंडिंग के साथ। अब देखो अगर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज्यादा होगा और CO2 का पार्शियल प्रेशर कम होगा और लो एच पॉजिटिव आयंस होंगे, ठीक है, तो उस टाइम पर बाइंडिंग जो होगी ऑक्सीजन की वो बहुत एफिशिएंटली अच्छे से होगी, ठीक है। Every 100 ml of oxygenated blood can deliver 5 ml of oxygen to tissues. 100 ml जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, उस वो जो है 5 ml oxygen जो है ट्रांसफर करता है टिश्यूज को। Every 100 ml of deoxygenated blood क्या डिलीवर करता है? 4 ml of CO2 to alveoli. मतलब तो जो है 100 ml deoxygenated blood 4 ml CO2 को करता है और वो 5 ml O2 को करता है, ठीक है। तो ये हमारा ट्रांसपोर्टेशन था ऑक्सीजन का और CO2 का। और ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व अगर पूछें तो वो कैसा होता है? सिग्मोइड होता है, ठीक है, एस शेप्ड होता है, सिग्मोइड होता है। ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व कब बनता है? ऑक्सीजन की बाइंडिंग को दिखाता है वो। और बाइंडिंग कब एफिशिएंट होती है? वो तब होती है जब ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज्यादा हो, CO2 का कम हो और एच पॉजिटिव आयंस भी क्या हो, कम हो, तो उस टाइम पर बाइंडिंग जो है वो एफिशिएंटली होती है। अब कुछ डिसऑर्डर्स हैं, जैसे अस्थमा। अस्थमा कब कोज होता है? It is cause due to inflammation of bronchi and bronchioles. अगर इन्फ्लेमेशन हो जाए ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स के अंदर, जो मैंने आपको डायग्राम में स्टार्टिंग में दिखाया था ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स, तो उससे जो है अस्थमा कोज होता है। एम्फाइसीमा भी एक डिजीज है, रेस्पिरेटरी डिजीज है, ये क्रॉनिक डिसऑर्डर है जिसमें क्या होता है, एल्वुलर वॉल्स जो हैं, एल्वुलाई, एल्वुलाई की जो वॉल्स थी, एल्वुलर वॉल्स क्या हो जाती हैं, डैमेज हो जाती हैं, जिसकी वजह से रेस्पिरेटरी सरफेस डिक्रीज हो जाता है। और एल्वुलाई मैंने बताया था वहां पर एक्सचेंज ऑफ गैसेज होती हैं, एक्चुअली वो सरफेस होता है जहां एक्सचेंज ऑफ गैसेज होती हैं, तो इसीलिए उसका रेस्पिरेटरी सरफेस अगर डिक्रीज हो जाएगा तो अच्छे से जो है रेस्पिरेशन नहीं हो पाएगी और जो है मतलब एक्सचेंज ऑफ गैसेज या ब्रीथिंग भी नहीं हो पाएगी, तो इसीलिए एम्फाइसीमा जो है ये भी एक डिसऑर्डर है। फिर है एक ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, ये जो है जनरली जो स्टोन ब्रेकिंग इंडस्ट्रीज होती हैं वहां पर जो काम करने वाले वर्कर्स होते हैं, जो डस्ट प्रोड्यूस होता रहता है, लॉन्ग टर्म एक्सपोजर में रहते हैं वो, मतलब डस्ट के, स्टोन ब्रेकिंग हो रही है तो वहां पर बहुत ज्यादा धूल मिट्टी उड़ती है और वो जब बार बार उसके प्रेजेंस में आते हैं तो उनको जो है इन्फ्लेमेशन हो जाता है उनके लंग्स में और दैट लीड्स टू फाइब्रोसिस। तो ये होती है ऑक्यूपेशनल ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। तो ये तीन टाइप के डिसऑर्डर थे हमारे रेस्पिरेशन से रिलेटेड, रेस्पिरेटरी डिजीज से रिलेटेड। तो यहाँ पर जो है हमारा ये चैप्टर जो है कंप्लीट होता है, breathing and exchange of gases. अब नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है अगला सर्कुलेशन वाला जो है ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम और ब्लड और जो है उस वीडियो, उस क्लास को कवर करेंगे। तो आज की क्लास अगर आप लोगों को अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you very much.